Hello friends, welcome back to my new video. आज की वीडियो में आपका स्वागत है जी। ठीक है फ्रेंड्स, तो आज की हमारी वीडियो है जी फटे पुराने कपड़ों को रीयूज़ रिसाइकलिंग को लेकर है। तो चलिए जी वीडियो करते हैं स्टार्ट। तो फ्रेंड्स, इस तरह एक लोड लिया है, पजामा कॉटन का है जो कि, और चेक वाला इसका स्टफ़ है जो आपके सामने ही है। और फ्रेंड्स, ये बेटे का था, छोटा हो चुका था, बट इसका स्टफ़ है बहुत ही ज़्यादा सुंदर है। चेक के कपड़े करके मुझे इसको फेंकने का, पोचा बनाने का मन नहीं था, तो मैंने सोचा है इससे कुछ डीआईवाई करने का। तो फ्रेंड्स, तीन या चार आइटम आज हमारी बन बन जाएगी इससे, जो कि ज़ीरो कॉस्ट में। और ठीक है जी, इस तरह हमारी बचत होगी, क्योंकि ये चीज़ें आम ही हर घर की ज़रूरत होती है, हर लेडीज़ की ज़रूरत होती है। तो हमने क्या करना है फ्रेंड्स, इस तरह पजामे को खोल लेंगे। आधा पार्ट है ऊपर का, वो मैंने एक बार साइड में रख दिया है, और जो इसकी लातों की तरफ से खोला है उसके दो पीस हमने खोल लिए, और आगे से ना जो नीचे का पजामा हमारा उसकी पट्टी सी होती है वो मैंने कट कर ली, वो हमारे आगे काम आएगी। इस तरह टोटल दो पीस हो गए। तो हमने बड़ी चीज़ बना रहे हैं, बड़ा ऑर्गेनाइज़र, तो हमने इन दोनों को ज्वाइंट करना है जी। ठीक है फ्रेंड्स, तो ये दोनों दो पीस निकल चुके से इनको जोड़कर एक बड़ा पीस बन जाएगा। और उसको ठीक है फ्रेंड्स, ये हमारा बन गया स्क्वायर साइज में। स्क्वायर साइज मीन्स है कि चारों साइड से इसकी इक्वल है। ठीक है जी। और अब हमने लेनी है आटा चावल की थैली, और वो भी हमने इसी साइज में लेनी है। आटा चावल की थैली को भी मैंने खोल लिया है और इसके ऊपर रखकर मेज़रमेंट ले लेंगे। तो ठीक है फ्रेंड्स, कटिंग का काम है जो मैं नीचे ये आ, करी हूँ फर्श पे, वो ईज़िली हमारा हो जाता है। उसके बाद हम चलते हैं जी मशीन की तरफ। तो फ्रेंड्स, बस इनको देख लिया है, नाप कर मैं काट लूँगी, एक्स्ट्रा होगा आ, मैंने एक्स्ट्रा ही रखा है आटा चावल की थैली को, क्योंकि स्टिचिंग करने के बाद हम एक्स्ट्रा पार्ट को कट कर देंगे। ठीक है जी, अब बारी आती है स्टिचिंग की। तो फ्रेंड्स, हमने आटा चावल की थैली के साथ सॉरी पहले हमने इस कपड़े को जोड़ना है जो हमने लेग की तरफ से काटा था नीचे का पार्ट, तो उसको ज्वाइंट कर कर ये हमारा हम बड़ा सारा एक स्क्वायर पीस बन जाएगा। उसके बाद हमने आटा चावल की थैली के साथ इसको ज्वाइंट करना है। तो फ्रेंड्स, काफ़ी इजी है। आपको आ, क्या मुझे इस चीज़ की ज़रूरत थी, क्या पता ये वीडियो देखने के बाद आपको भी ज़रूरत हो। तो इस तरह आप देखेंगे कि भूलकर भी पजामे को कभी नहीं फेंकेंगे। जिस तरह की आज की वीडियो में आप देखेंगे, तीन हम ऑर्गेनाइज़र इतने सुंदर सुंदर चीज़ें बनेंगी जो मतलब हमारी ज़ीरो कॉस्ट में। तो जी इधर बस मैं आटा चावल की थैली के साथ इसको हम स्टिच कर देंगे, ताकि ये हमारा फ्रेंड्स ये होता है आटा चावल की थैली डालते हैं तो कोई भी ऑर्गेनाइज़र बनाते हैं उसमें कड़कपन आता है, काफ़ी बढ़िया वो चीज़ हमारी सालों साल चलती है। ठीक है जी, अब मशीन का काम एक बार ख़त्म हो चुका है, फिर मैं इसको नीचे ले आई हूँ। और अब हमने जी इसकी आ, कोई भी कपड़े की पट्टियाँ काटनी है, डेढ़ या दो इंच की स्ट्रिप्स काटनी है। तो मेरे पास ना एक बेडशीट थी पिछले डीआईवाई में मैंने उसका यूज़ किया था, बट इतनी बड़ी बेडशीट काफ़ी बड़ी होती है फ्रेंड्स, वो एक में तो नहीं लगती, तो बस मैं उसके पीस मैंने उसमें ही कट करे हैं। ये जो स्ट्रिप्स के डेढ़ दो इंच की स्ट्रिप्स है, लंबी लंबी कट कर ली है, काफ़ी सुंदर है, इसके साथ कॉम्बिनेशन अच्छा लग रहा था। तो ये जी कन्नी के तौर पे इसको हमने लगाना है, कुछ नहीं करना फ्रेंड्स, बस पट्टी को इस तरह फोल्ड करना है और जो ये हमारा एक एक बार मैट सा बना है इसको मतलब ऐसे बीच में रखकर बस स्टिचिंग कर लेंगे, ताकि हमारी नीचे की तरफ और ऊपर की तरफ स्टिचिंग हो जाएगी, हमें डबल मेहनत नहीं करनी पड़ेगी। ठीक है जी। और अब इस तरह जी एक प्यारी सी कन्नी बना देंगे, चारों तरफ इसके मतलब बन जाएगी। आप इस तरह फ्रेंड्स मैट भी बना सकते हैं, बहुत ज़्यादा इजी, आटा चावल की थैली लगाकर कन्नी लगा दीजिए तो ये हमारे मैट के तौर पे भी काम आएगी। बट मैं इससे आज बहुत ही बढ़िया एक चीज़ बनाने जा रही हूँ, तो वो आप एंड तक देखते रहिए फ्रेंड्स। पहले बता देते हैं तो उस चीज़ का भी मज़ा नहीं रहता। तो इस तरह जी बस ये पट्टी मेरी हो चुकी, फाइनली बस थोड़ी सी रह चुकी है, फिर उसके बाद मैं बताती हूँ। अब जी हम इसके कॉर्नर्स कट करेंगे तो वो ना आप फ्रेंड्स जैसा आपका पजामा है ना, बच्चे का है या बड़ों का है, तो इसका कोई ना ख़ास प्रॉपर मेज़रमेंट नहीं है, वो आपको देखना ही पड़ेगा। तो ये इधर मैंने जी ये लिए हैं, जेंट्स पजामा था, काफ़ी बड़ा था, तो इधर मैं ना पाँच पाँच या छः छः इंच के कॉर्नर्स कट कर लीजिए। बस हमने मेज़रमेंट एक ही रखना है, अगर छः का कट लगाना है तो चारों कट हमारे छः इंच के ही लगेंगे, तो ही हमारी चीज़ मतलब मेज़रमेंट से सही आ पाएगी जी। ठीक है फ्रेंड्स, तो ये वाले कॉर्नर्स हैं कट कर लेंगे, ये छः छः इंच के हैं और इन कॉर्नर्स को भी हम घेरेंगे नहीं, ये चीज़ भी हमारे अगले दूसरे डीआईवाई में काम आएगी। तो एक बार इनको मैं साइड में रख देती हूँ। तो इस तरह फ्रेंड्स ये भी कॉर्नर्स कट करने काफ़ी इजी है, एक को नाप कर कट कर लेंगे, बाकी सारों के ऊपर वही कॉर्नर वाला पीस है रख कर हम कट कर लेंगे। तो टोटल फोर पीस कट चुके, इस तरह की शेप हो चुकी जी। अब ना एक छोटा सा पीस लिया है ट्रांसपेरेंट शीट का, तो वो मैं इधर लगाऊंगी ताकि ये जो चीज़ ऑर्गेनाइज़र बनेगा वो हमारा जो अंदर कुछ भी रखा होगा वो मतलब दिखेगा ट्रांसपेरेंट शीट की वजह से, और एक थोड़ी सी डिज़ाइनिंग सी न्यू लुक सी बन जाएगी। तो इधर थोड़ा सा निशान लगा लेंगे। और फ्रेंड्स हमने यहाँ से थोड़ा सा पीस मैं कट करूँगी रेक्टेंगल साइज में, छोटा सा पीस, उस पर हम लगाएंगे ट्रांसपेरेंट शीट। और ट्रांसपेरेंट शीट को थोड़ा बड़ा ही रखा है क्योंकि वो स्टिचिंग में आ, हमारी मतलब इधर उधर हिलजुल करती है कई बार, तो थोड़ा सा एक्स्ट्रा ही होना चाहिए, कई बार छोटी पड़ जाती है तो फिर हमें प्रॉब्लम आती है। तो जी ये इधर मैंने छोटा सा रेक्टेंगल पीस कट कर लिया है। और ये देखिए जी इसको भी रखेंगे संभाल कर, इसका भी काम लेंगे। अब इधर ट्रांसपेरेंट शीट को एक एक डेढ़ डेढ़ इंच एक्स्ट्रा लिया है और इधर जी अब उल्टा कर कर मैं इसको अटैच कर दूंगी। तो काफ़ी ज़्यादा इजी है फ्रेंड्स। और आपको ऐसे डायरेक्ट प्रॉब्लम आती है तो आप छोटी छोटी पिंस आती हैं वो लगाकर एक बार सेट कर लीजिए। उसके बाद ये हमारा ट्रांसपेरेंट शीट है, हिलजुल नहीं करती। तो इस तरह के ऑर्गेनाइज़र हैं, आप ऑनलाइन देखेंगे काफ़ी महँगे हैं और ट्रेंडिंग में है फ्रेंड्स। ये मैंने आपको जो ट्रेंडिंग में चीज़ चलती है वो बताई है कि आप बाज़ार में या ऑनलाइन पैसे खर्च करने की बजाय अगर आपको स्टिचिंग आती है, आप में स्टिचिंग का हुनर है तो आप खुद से इस चीज़ को बनाइए। तो ये मैंने इधर इसको सीट को अटैच कर दिया है। तो ये भी हमारी दो चार मिनट में अटैच हो जाती है। एक साइड मैंने कर दिया है। ठीक है जी, अब हम इसके कॉर्नर्स हैं तो कॉर्नर्स को स्टिच करेंगे। तो ये आटा चावल की थैली है, वो उल्टी साइड है इसकी। तो हम अब इसके कॉर्नर्स हैं, उनकी स्टिचिंग करेंगे। तो ये फ्रेंड्स उल्टी कर कर हम कॉर्नर्स इसके स्टिच करेंगे, उसके बाद सीधा करेंगे इसको। तो इधर कॉर्नर्स के लिए हमने छोटी सी स्ट्रिप्स फिर काटनी है पट्टी, ताकि जो आटा चावल की थैली है उसके थ्रेड से हैं वो बाहर ना निकले। तो इसको उस पट्टी से हम फिनिश करेंगे। तो डेढ़ इंच की पट्टी यहाँ कोई भी आप इस तरह वेस्ट पड़ी हुई लगा सकते हैं। तो सेम प्रोसेस से हमने चारों कॉर्नर्स को फिनिश करना है ये पट्टी लगाकर। तो इससे पट्टी से क्या होगा, थोड़ा सा जो हमारा ऑर्गेनाइज़र बनेगा वो बिल्कुल मतलब ऐसे मजबूत बनेगा। तो ये भी बहुत ही ज़्यादा सिंपल है फ्रेंड्स, सेम प्रोसेस से बस चारों कॉर्नर्स को हमने ये पट्टी लगाकर इस तरह फिनिश करना है। तो उसके बाद मैं आपको इसको सीधा कर कर फिर दिखाऊंगी। बस जी ये अब दूसरा कॉर्नर भी इस तरह बराबर मिला लेना है दोनों को और पट्टी लगानी है। साथ ही साथ हमारी ये पट्टी लगकर ये फिनिश हो जाएंगे इसके कॉर्नर्स और अच्छी शेप इनकी आएगी। तो जैसे जैसे ये बस कॉर्नर्स स्टिच होते जाएंगे जाएंगे वैसे वैसे इसकी शेप पता लगती रहेगी। तो इधर जी बस लास्ट वाला वो रह गया और ये देखिए इस तरह अब इसको हम सीधा कर लेंगे। सीधा करने से पहले ये देखिए इस तरह की शेप इसकी आ गई है स्क्वायर सी साइज में। और ये दो जो हमने स्टार्टिंग में लोअर की जो आगे से पट्टियाँ सी निकाली कट करी थी तो उनको हम इधर लगाएंगे और ये जी लगा दी है। और अब इसका फाइनल लुक देखिए, इसमें मैं कपड़े डालकर दिखाती हूँ। काफ़ी ये हमारा खुला डुला बना है और इसकी शेप प्रॉपर कपड़े डालने के बाद ही पता लगेगी। तो ये देखिए जी कितनी सारी टी शर्ट्स हैं, सात आठ या दस की रेंज तक हम इसमें डाल सकते हैं। कितनी प्यारी चीज़ है जी ये, आजकल काफ़ी अच्छी ट्रेंडिंग में है और ये ऑनलाइन काफ़ी मतलब महंगी मिलती है, मिलता है ये। इस तरह की अगर आप काफ़ी बास्केट सी बनाकर अपनी वार्डरोब में ऑर्गेनाइज करेंगे तो इससे क्या होगी, हमारी स्पेस की भी सेविंग होगी और इस तरह काफ़ी सारे कपड़े हमारे इस तरह सेट हुए रहेंगे। तो ये देखिए जी कितना प्यारा इसकी शेप कॉर्नर्स इसके कितने अच्छे आए हैं और ट्रांसपेरेंट शीट की वजह से इसमें दिख भी रहा है। तो इस तरह हमारा एक प्यारा सा ऑर्गेनाइज़र ज़ीरो कॉस्ट में बनकर रेडी हो जाता है। ये देखिए, और ये हैंडल की तरफ से हम, हमें पकड़ना भी ये काफ़ी इजी है। अगला जी हमारा दूसरा फ्रेंड्स जो हमने कॉर्नर्स कट करे थे तो उनको भी ऐसे नहीं कि हम कट कर कर इनको फेंक देंगे, ये भी बहुत ही ज़्यादा काम के हैं। आगे से आप इस तरह का अगर फ्लोर सोफ़ा है या कुछ भी बनाते हैं जिसमें कॉर्नर्स कट करते हैं तो वो कॉर्नर्स को आप कभी मत फेंकिए। उनके हमने क्या करना है जी, इस तरह देखिए एक साइड इनकी लेस लगी हुई है और एक साइड ही लगाने की ज़रूरत है, लेस सॉरी पट्टी, तो ये लगा देंगे। इससे क्या होगा कि हमारे ये बहुत ही ज़्यादा सुंदर दिखेंगे। फ्रेंड्स ये हमारे टेबल मैट बन जाते हैं छोटे-छोटे। तो नीचे आटा चावल की थैली लगी हुई है, जैसे कोई गिलास है, कप है, टेबल पे हमने रखना है तो वहाँ वुडन पे हमारा चाय का या पानी वगैरह का कोई दाग नहीं लगता इस चीज़ से। तो ये छोटे-छोटे हमारे चार मैट बनकर रेडी हो जाते हैं। तो ये इनकी कॉर्नर्स से देखिए कितनी प्यारी फिनिशिंग है। इनमें तो बिल्कुल ही दो मिन-, चार मिनट का टाइम लगता है, क्योंकि इनके नीचे ऊपर कपड़ा लगा ही हुआ है, नीचे शीट वो आटा चावल की थैली लगी हुई है और बस एक साइड हमने इसके पट्टी लगानी है। तो इस तरह जी चारों ही हमारे टेबल के मैट बनकर रेडी हो जाते हैं। आप इनको अपने हिसाब से डेकोर कर सकते हैं। तो मैं आपको इनको रख कर भी दिखाती हूँ। तो ये देखिए जी कितने प्यारे चारों हमारे कंप्लीट हो चुके हैं, छोटे-छोटे हमारे टेबल मैट। तो आप इनको अपने अकॉर्डिंग चारों को यूज़ कीजिए। तो ये कोई भी कप है या चाय वगैरह का या पानी वगैरह का, तो हम इनको टेबल पे अपने इस तरह रख सकते हैं। और फ्रेंड्स आप इन चारों को जोड़कर एक बड़ा मैट भी बना सकते हैं जो छोटी टेबल के लिए भी इस तरह स्क्वायर साइज में काम आए। बट ये छोटे अलग-अलग से भी आ, हमारे बहुत ही ज़्यादा काम की चीज़ है। ठीक है जी। तो ये देखिए मैंने कुछ इस तरह इनको डेकोर किया है। हमारी जैसे घर में साइड टेबल्स होती हैं, काफ़ी सारी होती हैं जहाँ हम बैठते हैं या बच्चे हैं, तो ये हर टेबल पे अपनी एक दो आप इस तरह रख लीजिए और देखने में भी बहुत प्यारी लगती है। आगे फ्रेंड्स अब हमारा ऊपर वाला पार्ट है जो लोअर का बचा था, तो उसका भी यूज़ मैं आपको बताती हूँ। हमने एक बड़ा सारा कार्डबोर्ड बॉक्स लेना है। जैसे कि हमारे ऑनलाइन काफ़ी सारे घर में बेकार पड़े होते हैं जो कि हम रद्दी में दे देते हैं, तो उनका इस तरह ये कवर बन जाता है। हमने कुछ नहीं करना, बस इस तरह चढ़ाना है इलास्टिक की साइड से, और जो अंदर एक्स्ट्रा कपड़ा है वो अंदर की तरफ टक कर देंगे। अब हमने कोई एक्स्ट्रा छोटी टी शर्ट्स लेनी है और उसको इस तरह चढ़ा देंगे ऊपर की तरफ से और इस तरह फोल्ड कर देंगे अंदर की तरफ, और कोई भी कार्डबोर्ड का पीस है वो हम लगा देंगे। तो इस तरह देखिए जी, दोनों को मिलाकर काफ़ी सुंदर एक ज़ीरो कॉस्ट में ऑर्गेनाइज़र बन जाता है। तो अब हम इसमें देखिए कितने सारे कपड़े टी शर्ट्स हैं बच्चों की इसमें रख सकते हैं और देखने में कितना प्यारा लग रहा है जी। तो फ्रेंड्स इस तरह ज़ीरो कॉस्ट में ये हमारा ऑर्गेनाइज़र बनकर रेडी हो जाता है। इसमें आप अपनी घर की चद्दरें हैं, कपड़े हैं, अपने हिसाब से आप इसको डेकोर कर सकते हैं। तो देखिए जी, देखने में भी कितना प्यारा लग रहा है। और हमारी टी शर्ट होती है वो स्ट्रेचेबल होती है, तो वो ईज़िली छोटे बच्चों की जैसे तो वो ईज़िली चढ़ जाती है। तो बॉक्स आप आपके घर में छोटे या बड़े हर साइज में होते हैं। तो जब भी आ, कोई भी पजामा लोअर कटता फटता है तो उसका पार्ट ऊपर वाला आप इस तरह यूज़ में लीजिए। तो फ्रेंड्स ये देखिए हमारा ज़ीरो कॉस्ट में एक ऑर्गेनाइज़र बन जाता है। तो फ्रेंड्स आज हमारे देखिए तीन मैंने ऑर्गेनाइज़र आपके साथ शेयर किए हैं जो कि कितने प्यारे हैं, ज़ीरो कॉस्ट में हैं। और आपको इन तीनों में से कौन सा आइडिया ज़्यादा अच्छा लगा तो वो आप कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना। और मैंने जी इस तरह कपड़ों का यूज़ आपको कैसा लगा, ठीक है फ्रेंड्स, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।